Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात्र दो कच्चे आलू का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट नाश्ता। इस नाश्ते को आप एक बार बनाकर खाएंगे तो समोसे कचौड़ी खाना भी भूल जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए इसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे दो कच्चे आलू। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं और इसे हमने अच्छे से पील कर लिया है। तो आप किसी भी पीलर की हेल्प से इसे अच्छे से पील कर लीजिएगा। दोनों आलू को पील करने के बाद हम इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसे हम पानी में ही रखेंगे ताकि ये ब्लैक ना पड़े। इसके बाद अब अपने आलू को हम इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डालेंगे ताकि इसे पीसने में आसानी हो। तो जितने छोटे हो सके उतने छोटे टुकड़े आपको करने हैं इसके। तो देखिए यहाँ पर हमने दोनों आलू को अच्छे से कट कर लिया है। तो आलू को कट करने के बाद हम इसे एक बार और अच्छे से वॉश कर लेंगे। उसके बाद हम एक मिक्सिंग जार ले लेंगे और अपने सारे आलूओं को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो सारे आलू को आपको इसमें ऐड करना है, बिल्कुल भी बचाना नहीं है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक गांठ अदरक का टुकड़ा। अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप इस टाइम पर इसमें लहसुन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने सिर्फ यहाँ पर अदरक और मिर्ची ही डालनी है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप जितनी सूजी। तो सूजी आप मोटी या महीन कोई भी दाने की इस्तेमाल कर सकती हैं। सूजी से हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और फूला फूला बनता है। तो एक चौथाई कप जितनी सूजी को हम इसी जार में डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से कड़ी पत्ते। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद अब सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे आधा कप जितना पानी। पानी आपको आधा कप ही डालना है, उससे ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि हमने यहाँ पर कच्चे आलू का इस्तेमाल किया है और आलू को पीसने के बाद उसका भी जो टेक्सचर होता है वो थोड़ा सा पानी जैसा ही हो जाता है। तो इसलिए हम इसमें थोड़ा सा ही पानी डालकर इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से इसे हम पीस लेते हैं। तो फ्रेंड, हमने अपनी सूजी और आलू का ये बैटर बनाकर तैयार कर लिया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी भी चेक कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। तो एकदम फाइन सा बैटर आपको तैयार करना है। तो बैटर को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कप जितना चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह पर गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो देखिए, चावल का आटा एकदम फाइन सा होना चाहिए इस नाश्ते को बनाने के लिए। तो अब हमें चावल के आटे को हम इसी बैटर में डाल देंगे और इसे हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे जैसे हम इसे मिक्स करते जाएंगे आप देखेंगे कि बैटर थोड़ा सा गाढ़ा होता जाएगा। तो इस बैटर को आपको बराबर मिक्स करते रहना है ताकि इसके अंदर कोई भी गुठलियाँ और लम्स वगैरह ना रहें और इसे आपको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से बीट करना है हाथों से, ताकि हमारा जो बैटर है वो थोड़ा सा लाइट हो जाए और हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा फुला फुला बने।
तो बस हाथों से एक से दो मिनट के लिए हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे और यहाँ पर हमारा ये बैटर रेडी हो चुका है। तो अब इस बैटर को हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे, तब तक कि अपनी हम चटनी की तैयारी कर लेंगे।
तो फ्रेंड, चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग जार ले लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप जितनी नारियल। तो यहाँ पर हमने फ्रेश नारियल का इस्तेमाल किया है, इससे हमारी जो चटनी का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो नारियल को हमने इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर दिया है ताकि इसे पीसने में परेशानी ना हो। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से रोस्टेड चने, तकरीबन दो छोटे चम्मच जितना। तो अगर आपके पास रोस्टेड चने नहीं है तो आप इसकी जगह पर रोस्टेड पीनट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों ही चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा अदरक। तो यहाँ पर अदरक आपको इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डालनी है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो कलियाँ लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार कड़ी पत्ते। इससे हमारी चटनी बिल्कुल साउथ जैसी लगेगी। तो ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप डालें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना पानी। तो पानी आपको बहुत ही कम डालना है, जितना आपको रिक्वायरमेंट है और जितना आपको थिक चटनी चाहिए उस हिसाब से डालना है। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम फटाफट से पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये चटनी बनकर रेडी हो चुकी है और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा थिक और क्रीमी है। ये बिल्कुल भी पानी पानी नहीं है, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो सबसे पहले अपनी चटनी को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर हमने इसमें थोड़े से रोस्टेड चने का इस्तेमाल किया जिससे हमारी जो चटनी है वो बिल्कुल भी पानी पानी नहीं लगेगी, ये थोड़ी सी थिक बनेगी और एकदम क्रीमी लगेगी। तो ये एक सीक्रेट है, इससे हमारी चटनी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। साथ ही अब अपनी चटनी को हम थोड़ा सा और स्पेशल बनाने के लिए इसमें एक तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले तड़का पैन में हम थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे। तो तकरीबन एक से दो चम्मच के करीब तेल गरम करना है। जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी महीन वाली राई और साबुत जीरा। तो दोनों की क्वांटिटी सेम रहेगी। इसके बाद जैसे ही दोनों चीज़ें अच्छे से चटक जाएंगी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी से कड़ी पत्ते और इस तड़के को हम फटाफट से चटनी में ऐड कर देंगे। तो तड़का डालने के बाद अब चटनी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो अपनी चटनी को अपने हिसाब से थोड़ा सा पतला और गाढ़ा बना सकते हैं इस टाइम पे। तो यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और फटाफट से अपने नाश्ते को बनाना स्टार्ट करेंगे।
तो फ्रेंड, बैटर को रेस्ट करते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि बैटर हमारा बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं, लेकिन प्याज का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो एक बार प्याज डाल के भी बना के देखिए। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे खूब सारी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह पर काली मिर्च या फिर भुने हुए ज़ीरे का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद अपने नाश्ते में थोड़ी सी फ्रेशनेस और थोड़ी सी और चटपटेपन के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा नींबू का रस। ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो नींबू का रस डालकर अब इन सभी चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि बैटर हमारा थोड़ा सा और भी ज़्यादा फूला फूला हो गया है, यानी कि इसमें बहुत ही अच्छे से सॉफ्टनेस आ चुकी है क्योंकि हमारे चावल का आटा अच्छे से फूल गया है।
तो चलिए अब फटाफट से अपने नाश्ते को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए हम एक पैन में थोड़ा सा तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही हमारा तेल अच्छा गर्म हो जाएगा वैसे ही हम अपने नाश्ते को बनाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा तेल काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब अपने बैटर को हम हाथों से अच्छे से एक बार फेंट लेंगे। उसके बाद इस तरह से हम इसके छोटे-छोटे पकौड़े डाल देंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो इसे पकौड़े या फिर आप इसे नाश्ता भी बोल सकते हैं, लेकिन ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इस तरह से हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स तैयार कर लेंगे। तो एक बार में जितने पैन में आए उतने नाश्ते को ही बनाना है। और यहाँ पर ये नाश्ता एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी चिपकता नहीं है और अंदर से बहुत ही अच्छे से फूला फूला और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम एकदम हाई रखनी है ताकि आपका जो नाश्ता है डालते समय ही अच्छे से फूलने लगे। तो जब आपका नाश्ता अच्छे से फूल जाता है तो ये साइन होता है कि आपका नाश्ता अंदर से भी अच्छे से कुक हो चुका है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका नाश्ता फूला फूला और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने और बिल्कुल भी ऑयली ना बने तो आपको इस टिप्स को फॉलो करना है। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पर आप देख सकते हैं नाश्ते में बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। ये काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब इन्हें हम फटाफट से तेल से बाहर निकाल देंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से हम इसे तेल से बाहर निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, बनकर तैयार हो चुका है हमारे ये कच्चे आलू का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ता। तो मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा रही हूँ। ऊपर से जितना क्रिस्पी है अंदर से उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है और बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी रहता है क्योंकि हमने इसमें चावल का आटा मिक्स किया है जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ज़रूर से बनाइएगा इस नाश्ते को और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।